नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर अभी हम लोगों के Indian geography में पर्वत और चोटियाँ इससे रिलेटेड फोर्टी क्वेश्चन देखने वाले हैं और ये सारे ही क्वेश्चन जो है Railway के एग्जाम में सबसे ज़्यादा बार पूछे गए हैं, ठीक है, और आने वाले दिनों में भी पूछा ही जाएगा। तो आप इन एक एक क्वेश्चन को रट लीजिए। उससे पहले चैनल पर आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर, जो पास वाले घंटे का निशान है उसे भी ऑन कर दें, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी सुरंग जवाहर सुरंग किस राज्य में अवस्थित है? तो देखिए जवाहर सुरंग को जो है ये बनिहाल सुरंग के नाम से भी जाना जाता है और ये भारत के जम्मू और कश्मीर राज्य में एन एच फोर्टी फोर पर बनिहाल और काजीकुंड के बीच स्थित है और इसका निर्माण उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था और इसकी जो ऊंचाई है वो है बाईस सौ मीटर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है, भारत में मानव निर्मित सुरंग कौन सा है? तो देखिए भारत में जो मानव निर्मित सुरंग है तो ये है नर्मदा से ताप्ती सुरंग, ठीक है। तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारत की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित सड़क कौन सा है? तो देखिए भारत की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित जो सड़क है तो यह है खारदुगला के पास लेह मनाली सड़क, ठीक है। तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार है, किस राज्य में सड़कों की लंबाई सबसे अधिक है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, महाराष्ट्र राज्य में जो है ये सड़कों की लंबाई सबसे अधिक है, ठीक है। और सड़कों की लंबाई सबसे कम जो है ये सिक्किम राज्य में है, ठीक है। और सबसे लंबी सड़क कौन सी है? तो सबसे लंबी सड़क है ये है एन एच फोर्टी फोर जो कि श्रीनगर से कन्याकुमारी तक जाती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, रेल के डिब्बे कहाँ बनाए जाते हैं? तो देखिए रेल के जो डिब्बे बनाए जाते हैं तो ये कपूरथला तथा पेरम्बूर में बनाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, नवी मुंबई में स्थित है, ठीक है। कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये नवी मुंबई में स्थित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात है, कोंकण रेलवे किस पर्वत श्रेणी से होकर गुजरती है? तो देखिए कोंकण रेलवे जो है ये वेस्टर्न घाट पर्वत श्रेणी से होकर गुजरती है, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, पाक स्ट्रेट यानी पाक जलडमरू मध्य कहाँ से सबसे निकट है? तो देखिए पाक जलडमरू मध्य जो है ये तमिलनाडु से सबसे निकट है, ठीक है। तो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, दक्कन पैसेज किसके मध्य स्थित है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, दक्कन पैसेज जो है ये दक्षिणी और छोटा अंडमान के मध्य स्थित है, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह एक दूसरे से किससे पृथक हुए हैं? तो देखिए अंडमान और निकोबार द्वीप समूह जो है ये टेन डिग्री दस डिग्री चैनल से जो है पृथक हुए हैं, ठीक है। इसके अलावा ग्रेट चैनल जो है किसे पृथक करता है? तो देखिए ग्रेट चैनल ये ग्रेट निकोबार को सुमात्रा से जो है पृथक करता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, हिमालय के सर्वोच्च शिखर माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? तो देखिए माउंट एवरेस्ट की जो वर्तमान ऊंचाई है वो है अट्ठासी सौ अड़तालीस पॉइंट एट सिक्स मीटर है, ठीक है। और माउंट एवरेस्ट ये विश्व की सबसे ऊंची चोटी है और ये नेपाल में स्थित है। और भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो भारत की जो सबसे ऊंची चोटी है वो है कंचनजंगा और इसकी जो ऊंचाई है वो है पचासी सौ छियासी मीटर जो है कंचनजंगा की ऊंचाई है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, निम्नलिखित में से कौन सी अक्षांश रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। उत्तरी अक्षांश रेखा जो है ये भारत के मध्य से होकर गुजरती है और इसको जो है कर्क रेखा भी बोला जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर गुजरती है? तो देखिए कर्क रेखा जो है आप ये देख सकते हैं Railway में सबसे ज़्यादा बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखिए कर्क रेखा ये भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जिसमें से झारखंड राज्य जो है इसमें से दिया गया और बाकी के जो सात राज्य है वो है गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, ठीक है। कर्क रेखा कुल आठ राज्यों से होकर गुजरती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, कर्क रेखा भारत के मध्य भाग से होकर गुजरती है जिसके फलस्वरूप, तो देखिए जिसके फलस्वरूप जो है देश के दक्षिणी आधे भाग में उष्णकटिबंधीय जलवायु पाई जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, कर्क रेखा जिसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बोला जाता है किस शहर के पास से होकर गुजरती है? तो देखिए कर्क रेखा जो है ये भोपाल के पास से होकर गुजरती है, ठीक है। तो यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर भूमध्य रेखा के निकट है? तो देखिए भूमध्य रेखा के निकट जो है ये विशाखापत्तनम है, ठीक है। तो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है, मन्नार की खाड़ी कहाँ स्थित है? तो देखिए मन्नार की खाड़ी जो है ये तमिलनाडु के पूर्व में स्थित है, ठीक है। मन्नार की खाड़ी कहाँ पर स्थित है? तो ये तमिलनाडु के पूर्व में स्थित है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, भारत का मानक समय यानी स्टैंडर्ड टाइम कितने देशांतर का स्थानीय समय है? तो देखिए भारत का जो मानक समय है तो ये साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर का स्थानीय समय है, ठीक है। बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, भारतीय मानक समय यानी आईएसटी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा हांगकांग का सही मानक समय प्रदर्शित करेगा?
तो देखिए हांगकांग का सही मानक समय जो है ये भारतीय मानक समय यानी I S T plus ढाई घंटे जो है ये मानक जो है हांगकांग को सही प्रदर्शित करेगा। ठीक है, तो यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, भारत की मानक समय रेखा किस शहर से गुजरती है? तो देखिए भारत की जो मानक समय रेखा है तो ये साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर इलाहाबाद के निकट, इलाहाबाद के निकट नैनी नामक स्थान से जो है गुजरती है। ठीक है, तो यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, कोडाईकनाल किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? तो देखिए कोडाईकनाल जो है ये पालनी पर्वत श्रृंखला पर स्थित है। ठीक है, ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, भारत और श्रीलंका के बीच में कौन सा द्वीप है? तो देखिए भारत और श्रीलंका के बीच में जो है ये रामेश्वरम द्वीप है। ठीक है, तो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, सियाचिन है। तो देखिए सियाचिन ये भारत और पाकिस्तान के बीच का हिमनद सीमांत क्षेत्र है। ठीक है, सियाचिन क्या है? ये ग्लेशियर है और ये भारत और पाकिस्तान के बीच का हिमनद सीमांत क्षेत्र है। ठीक है, तो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है? तो देखिए भारत का सबसे बड़ा जो ग्लेशियर है तो ये सियाचिन ग्लेशियर है। ठीक है, जो भारत और पाकिस्तान की सीमा पर स्थित एक हिमानी है और इसका क्षेत्रफल कितना है? तो इकतालीस हज़ार वर्ग किलोमीटर जो है इसका क्षेत्रफल है। ठीक है, इकतालीस हज़ार वर्ग किलोमीटर जो है इसका क्षेत्रफल है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सी देश की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा भारत से जुड़ी है? तो देखिए सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा भारत से जो है ये बांग्लादेश की जुड़ी है। ठीक है, ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, किस राज्य की सीमा पाकिस्तान के साथ सर्वाधिक लंबी सीमा साझा करता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। जम्मू कश्मीर राज्य की सीमा जो है ये पाकिस्तान के साथ जो है सबसे लंबी सीमा जो है साझा करता है, जिसका, जिसकी लंबाई है बारह सौ बाईस किलोमीटर। ठीक है, बारह सौ बाईस किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, पाकिस्तान से लगी सीमाओं वाले भारतीय राज्य कौन से हैं? तो देखिए पाकिस्तान से लगी सीमाओं वाले भारतीय जो राज्य हैं वो है कौन से राज्य हैं? गुजरात, जम्मू और कश्मीर, पंजाब और राजस्थान। ठीक है, तो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, डुरंड लाइन निम्नलिखित में से, डुरंड लाइन निम्नलिखित दो देशों के बीच की सीमा रेखा है।
तो देखिए डुरंड लाइन जो है ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की सीमा रेखा है, ठीक है। भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा को क्या बोला जाता है? रेडक्लिफ रेखा बोला जाता है, ठीक है। भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा मैकमोहन रेखा कहलाती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, भारत के विभाजन के समय जो सीमा रेखा खींची गई क्या वह क्या कहलाती वह क्या कहलाती है? तो देखिए ये तो बता ही चुके हैं कि भारत के विभाजन के समय जो सीमा रेखा खींची गई थी तो इसको रेडक्लिफ रेखा बोला जाता है, ठीक है। सी करेक्ट हो जाएगा। डुरंड रेखा किसको अलग करता है? तो देखिए डुरंड रेखा जो है ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान को अलग करता है। मैकमोहन रेखा ये तो बता ही चुके हैं कि मैकमोहन रेखा जो है ये भारत और चीन को जो है अलग करता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीस है, भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा का निर्धारण किसने किया? तो देखिए भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा का निर्धारण जो है ये सर सिरिल रेडक्लिफ ने किया था, ठीक है। तो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, भारत और चीन के बीच सीमा रेखा कहलाती है। तो देखिए ये तो बता ही चुके हैं और ये क्वेश्चन जो है Railway में सबसे ज़्यादा बार पूछा गया है, ठीक है। तो भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा को क्या बोला जाता है? तो मैकमोहन रेखा बोला जाता है, ठीक है। ये करेक्ट हो जाएगा। Question number question number twenty two है, अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीपों की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? विशिष्टता क्या है? अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीपों की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशिष्टता क्या है? तो देखिए इसकी जो महत्वपूर्ण विशिष्टता है तो यह है वे सभी प्रवाल उद्गम के हैं, ठीक है। वे सभी प्रवाल उद्गम के हैं, ठीक है। बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, भारतीय समुद्र तट की लंबाई लगभग कितनी है? तो देखिए भारतीय समुद्र तट की जो लंबाई है तो यह है पचहत्तर सौ किलोमीटर, ठीक है। ये करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, भारत का पूर्वी समुद्री तट किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए भारत का पूर्वी समुद्री तट जो है ये कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है, ठीक है। डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, भारतवर्ष की जल क्षेत्र सीमा कहाँ तक फैली हुई है? तो देखिए भारत वर्ष की जल क्षेत्र जल क्षेत्र सीमा जो है ये बारह नॉटिकल मील तक जो है फैली हुई है, ठीक है। ये करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, पूर्वी और पश्चिमी घाट कहाँ मिलते हैं? तो देखिए पूर्वी और पश्चिमी घाट जो है ये नीलगिरी पहाड़ी पर मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, गारो और खासी पहाड़ियाँ किस पर्वत श्रेणी की भाग है? तो देखिए गारो और खासी पहाड़ियाँ जो है ये पूर्वी घाट पर्वत श्रेणी की भाग है, ठीक है। तो यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, मंड आइलैंड का निकटतम शहर कौन सा है? तो देखिए मड आइलैंड का जो निकटतम शहर है तो ये है मुंबई, ठीक है। तो यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, पोर्ट ब्लेयर अवस्थित है। तो देखिए पोर्ट ब्लेयर जो है ये दक्षिणी अंडमान में अवस्थित है, ठीक है। तो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जगह अंडमान और निकोबार निकोबार के सबसे निकट है? निम्नलिखित में से कौन सी जगह अंडमान और निकोबार के सबसे निकट है? ऑप्शन है चेन्नई, विशाखापट्टनम, म्यांमार या फिर इंडोनेशिया। सही आंसर जो है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर आया तो चैनल को सब्सक्राइब और पास में जो घंटी का निशान है इसे भी ऑन कर दें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में।